अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। आज हम अपनी एसएसटी की लेसन नंबर ट्वेल्व पढ़ने वाले हैं, जो कि हमारे टर्म सेकंड में आती है, जिसका नाम है सेफ्टी रूल्स। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि सेफ्टी किसको बोलते हैं और सेफ्टी रूल्स किनको बोलते हैं? शाबाश। थोड़ा सा आप मुझे कुछ बताने की कोशिश कीजिए, सेफ्टी किसको बोलते हैं? सेफ्टी हम बोलते हैं जब हमें किसी भी चीज़ से नुकसान नहीं आ, मतलब पहुँचने वाला होता है, जब हम सेफ़ होते हैं ना, जब हम किसी भी आ, मतलब डेंजर से आ, हमें कोई ख़तरा नहीं होता है, जब हमें किसी भी चीज़ से कोई भी ख़तरा नहीं होता है, तब जाके हम ये बोल सकते हैं कि हम सेफ़ है या हमें सेफ्टी मिली है। आपने आ, मतलब देखा होगा जब किसी बच्चे को दूसरे बच्चे के साथ लड़ाई होती है, तब जाके तीसरा बच्चा जाके टीचर को बोलता है कि मैम या सर ये दो बच्चे लड़ाई कर रहे हैं। फिर आ, मतलब टीचर क्या करते हैं, उन बच्चों की सेफ्टी के लिए, उन बच्चों को नुकसान से बचाने के लिए वो क्या करते हैं, टीचर उनको दूर दूर रखते हैं। क्यों? ताकि वो सेफ़ रहे, ताकि वो एक दूसरे को मारपीट ना करें, ताकि वो एक दूसरे को पेंसिल से ना मारे या किसी कोई बच्चा उनकी बुक्स ना फाड़े, उनकी नोट बुक्स ना फाड़े। तो टीचर क्या करता है, उन बच्चों को एक दूसरे से दूर रखता है, एक को एक बेंच पे रखता है, दूसरे को दूसरे बेंच पे रखता है, दूर रखता है ना, तब जाके हम ये बोल सकते हैं कि वो अब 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 जाके वो बच्चे सेफ़ है लड़ाई से। तो जब टीचर ने उन बच्चों को दूर दूर रखा तो उन्होंने उन उस टीचर ने उनको सेफ़ रखा लड़ाई से। फिर जब वो दूर रहेंगे तो उनके बीच में लड़ाई नहीं होगी। सेफ्टी मीन्स जब हमें किसी चीज़ से नुकसान नहीं पहुँचने वाला होता है ना, जब हम मतलब हर एक डेंजर से हम सेफ़ रहते हैं, हमें कोई ख़तरा नहीं होता है, तब जाके हम ये बोलते हैं कि हम हमें सेफ्टी मिली है। सेफ्टी मीन्स जब हम हर एक ख़तरे से महफूज रहते हैं ना, तब जाके हम ये बोलते हैं कि हम सेफ़ है या हमें सेफ्टी मिली है। सेफ्टी रूल्स मीन्स ये कुछ आ, मतलब ऐसी बातें होती है जिनको फॉलो करने के बाद, जिन पे आ, मतलब आ, जिनको अमल में लाने के बाद हम किसी भी तरह के नुकसान से बच सकते हैं। तो सेफ्टी रूल्स मीन्स ऐसे रूल्स, ऐसी गाइडलाइंस जो हमें फॉलो करने चाहिए, जो हमें आ, मतलब आ, करने चाहिए, जो हमें मानने चाहिए ताकि हम सेफ़ रह सकें।
इस लेसन में हम आ, मतलब इन्हीं रूल्स के बारे में पढ़ने वाले हैं कि किन किन चीज़ों से हमें नुकसान पहुँचने वाला होता है या कौन कौन सी ऐसी चीज़ होती है जिससे हमें ख़तरा पहुँचने पहुँचने वाला होता है और कौन कौन सा काम करके कौन कौन सी एक्टिविटी करके हम उन आ, मतलब ख़तरात से बच सकते हैं। कै, उन कैसे हम मतलब कोई सेफ्टी रूल फॉलो करके हम आ, मतलब डेंजर से आ, बच सकते हैं। तो इस लेसन में हम जो भी जो पढ़ने वाले हैं that is safety safety at home safety on the road. Safety means कैसे हम सेफ़ रख सेफ्टी किसको बोलते हैं? मतलब महफूज रहना किसको बोलते हैं? या दूसरा है सेफ्टी एट होम हम कैसे घरों में महफूज रह सकते हैं? या सेफ्टी ऑन द रोड घर के बाहर जब हम रास्ते पे चलते होते हैं कैसे हम कौन कौन से आ, मतलब काम हमें करने चाहिए जिससे हम सेफ़ रह सकें। तो आ, सबसे पहले आपको क्या करना है आपको think why your parents and teachers tell you not to do few things ask them why they tell us tell you so. देखिए आपने तो देखा होगा जब आप घर में होते हो जब आप खेलते रहते हैं घर में तो आपके पापा या आपकी मम्मा या आपके दादा दादी या बड़ा आपका बड़ा भाई या आपकी बड़ी बहन कोई भी जो भी आपके घर में होता है वो आपको जब भी आप मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी की स्विच होती है जब आप वहाँ पे पहुँचने वाले होते हैं तो आपको कैसे घर घर वाले अचानक से बोलते हैं कि नहीं वहाँ पे मत जाओ वहाँ पे आपको वहाँ पे ख़तरा है या जब आप चाकू उठाते हैं हाथ में तो कैसे फटाफट जल्दी से मतलब आपके मम्मी या आपके पापा आपके हाथ से वो खींचती है वो चाकू बोलते हैं कि इसके साथ मत खेलो इससे आपको नुकसान पहुँचने वाला है या अगर आपके हाथ में कोई मैच स्टिक बॉक्स होता है तो आप उसके साथ खेलते होते हैं तो कैसे आपकी मम्मी या आपके आपके घर में जो भी कोई बड़ा होता है वो आपके हाथ से ऐसे जल्दी से वो आपसे खींचता है, बोलता है, नहीं, इसके साथ मत खेलो। या आपने देखा होगा जब आप पानी के साथ, जब कहीं पे बहुत ज़्यादा हाई क्वांटिटी में पानी अवेलेबल होता है मतलब लाइक किसी बड़े से टब में पानी होता है तो अब अगर आप वहाँ पे खेलते होते हैं तो कैसे आपकी मम्मा आपको वहाँ से दूर ले जाते और बोलते हैं वहाँ पे पानी के साथ अगर वहाँ पे ज़्यादा पानी है तो उस पानी के साथ मत खेलो, आपको वहाँ पे ख़तरा पहुँचने वाला है। तो आपने ये देखा होगा, आप उनसे इस बारे में और भी पूछिए आज ये आपके लिए आज का होमवर्क है, आप उनसे पूछिए क्या आप हमें कोई आ, मतलब आ, अगर कोई डेंजरस काम होता है तो आप हमें वो करने से क्यों रोकते हैं? लाइक स्विच को पकड़ना या जो भी uh, कहीं पे अगर वायर होती है इलेक्ट्रिसिटी की वायर होती है अगर वो कहीं पे uh, मतलब ओपन होती है तो कैसे आपको वहाँ से घर वाले दूर रखते हैं ताकि आप उसको टच ना करें या अगर आप रास्ते पे चलते होते हैं तो कैसे आपके घर वाले आपको काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्शन के साथ मतलब रास्ते पे आपको ले जाते हैं ताकि कोई गाड़ी आपको हिट ना करे। तो ये सारी चीज़ें आपको आज अपने घर वालों को बोलनी है कि अगर आप ये हमें पूछते हो कि क्यों फिर आप हमें ये कहते हो कि ये मत करो, वो मत करो, चाकू के साथ मत खेलो, पानी के साथ मत खेलो या बिजली के साथ मत खेलो या आग के साथ मत खेलो। ये सारी चीज़ें आपके लिए आज होमवर्क है, आपको ये घर में बोलनी है अपने मम्मी पापा को कि आप हमें ऐसा क्यों बोलते हैं। तो सबसे पहले सेफ्टी, सेफ्टी किसको बोलते हैं? Safety means to stay away from any kind of harm. Safety हम उस चीज़ को बोलते हैं जब हम आ, मतलब किसी भी नुकसान से दूर रहते हैं, अपने आप को बचा के रहते हैं, तब जाके हम ये बोलते हैं कि हमें सेफ्टी मिली है। जब हम किसी भी नुकसान से खुद को दूर रखते हैं तब जाके हम ये बोलते हैं कि हमें सेफ्टी मिली है। When we save ourselves from harm we are safe. जब भी हम खुद को किसी भी नुकसान से बचाते हैं तब हम ये बोलते हैं कि हम सेफ़ है, हम महफूज है। समझ में आई आपको बात? तो आज हमने आपको होमवर्क भी दिया, तो आप अपने घर में जो भी आपके बड़े हैं उनसे बताइए कि आप हमें आ, मतलब ये बिजली का काम या पानी वाला काम, आग वाला काम, चाकू वाला काम, ये आप हमें क्यों नहीं करने देते हैं। तो आज के लेक्चर में इतना ही। अल्लाह हाफिज़।